Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं हूं अभिलाष और आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट एसे को और ये एसे होगा covid 19 changing india's future. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है और रीसेंट टॉपिक्स में से एक बन सकता है आप सभी के लिए, क्योंकि आईबी में करंट इश्यूज़ को लेकर के भी आपको पूछा जाता है एसे, तो आप इस टॉपिक को जरूर तैयार करना। और इस सीरीज़ के अंतर्गत मैं आपको यहाँ पर कंप्लीट एसे लेटर, एसे के साथ साथ प्रेसिक्स और कॉम्प्रिहेंशन भी कवर कराने वाला हूँ। तो आपको अलग से कुछ भी तैयार करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जस्ट आप इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को देख लेना। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। रेगुलर बेसिस पे आपको मैं कवर करा रहा हूँ सारे टॉपिक्स को, तो रेगुलरली आपको वॉच करना है इस सीरीज़ को। ठीक है, और रेगुलर बेसिस पे आप वॉच करोगे उसका आपको फ़ायदा मिलेगा एग्जाम तक। राइट फ्रेंड्स, इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इस प्रैक्टिस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। ये आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि इसमें आपको सारी की सारी प्रैक्टिस करने का मौका मिल जाता है। एसे, प्रेसिक्स और कॉम्प्रिहेंशन तीनों चीज़ों की मैं आपको यहाँ पर प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, बहुत ही सीक्वेंस और बहुत ही बेहतर तरीके से। यहाँ पर आपको 24/7 व्हाट्सएप में डाउट क्लियरिंग सेशन मिल जाता है, यानी आप कभी भी किसी भी तरह का डाउट मुझसे क्लियर कर सकते हो व्हाट्सएप के जरिए। साथ ही साथ मैं आपको डेली टॉपिक प्रोवाइड करूंगा व्हाट्सएप ग्रुप में। ठीक है, जब आप इनरोल कर लोगे तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, उसमें सभी पेड मेंबर्स होंगे, तो वहाँ पर जाके आपको रेगुलर बेसिस पे टॉपिक दिया जाएगा, उस पर आपको लिखना है। ठीक है, और जब वो जो भी आप लिखोगे उसकी कॉपी मैं खुद चेक करूँगा पर्सनली। ठीक है, और रेगुलर बेसिस पे उसको यूट्यूब पर एक लाइव सेशन भी होगा उसका, जिसमें मैं आप लोगों ने क्या गलतियां की, क्या उसमें इंप्रूवमेंट हो सकता है, तो ये इस तरह की सारी चीज़ें उसमें डिस्कस की जाएंगी। ठीक है, और जितने करेंट टॉपिक्स हैं वो सब कवर कराएंगे, यहाँ पर सब कवर कराए जाएंगे इन क्लासेस के अंतर्गत। ठीक है, मैं टॉपिक्स में जितने रीसेंट टॉपिक्स हो सकते हैं जो वो उन सब टॉपिक्स को भी कवर करूँगा। साथ ही साथ गर्ल्स के लिए सेपरेट ग्रुप्स की सुविधा भी है, और आपका जब तक एग्ज़ाम नहीं होगा टीयर 2 तब तक ये कोर्स चलता रहेगा, यानी आपको जस्ट वन टाइम इनरोल करना है और जब तक एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक के लिए आप टेंशन फ्री हो जाओगे टीयर 2 की प्रैक्टिस के लिए। ठीक है, तो ये आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल कोर्स हो सकता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बैच हो सकता है। और सैटरडे संडे जो है आप अलग से मेरे को फ़ोन करके भी अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो अगर आपको कोई एग्जाम से रिलेटेड डाउट हो रहा है या किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो रही है तो। राइट, तो ये सारे ही फीचर्स आपको जस्ट सिंगल इनरोलमेंट से मिल जाते हैं। तो आप इस एक्सटेंसिव प्रैक्टिस बैच को जरूर ज्वाइन करिए, आप इनरोल जरूर कर सकते हैं उसको, और आपको एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा। आपको डिस्काउंट कोड यूज़ करना है एस जी टेन। ठीक है, एस जी टेन जब आप यूज़ करोगे तो आपको टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा। राइट, तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप इस कोर्स को अभी इनरोल कर सकते हो। राइट फ्रेंड्स, और अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर तरीके से कर सकते हो ताकि आपके सिलेक्शन के चांसेस और बढ़ जाएं। राइट, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग आज की क्लास को। इंट्रोडक्शन से यहाँ पर स्टार्ट करेंगे, कैसे इस टॉपिक को आपको लिखना है ये देख लेते हैं। तो दोस्तों शुरुआत आप कर सकते हो, the world is facing the biggest crisis in the form of corona virus pandemic. यानी पूरा विश्व जो है वो एक तरह से एक बड़े से क्राइसिस का सामना कर रहा है, वो है कोरोना पेंडेमिक, यानी कोरोना वायरस पेंडेमिक का, right. Almost every country has been affected by covid 19। ठीक है, आप ये कह सकते हो कि हर एक कंट्री, विश्व की जितनी भी कंट्रीज हैं, जितने भी देश हैं, वे सभी जो हैं इससे प्रभावित हुए हैं, right. Over 115 million people have been affected by COVID-19 and about 2.54 million people had died worldwide. ठीक है, यहाँ पर आप करेंट डेटा भी लिख सकते हो, करेंट डेटा भी दे सकते हो कि अराउंड 115 मिलियन पीपल जो है इसकी वजह से प्रभावित हुए हैं और 2.54 मिलियन लोगों की जान भी जा चुकी है पूरे वर्ल्ड वाइड अगर हम लोग बात करें कोरोना महामारी के कारण। And billions of people have been suffering from the impact of this pandemic. ठीक है, तो मिलियंस में तो ये लोग हैं जो इफेक्टेड हुए हैं, प्रभावित हुए हैं, लेकिन बिलियंस ऑफ लोग ऐसे हैं जो इसकी वजह से सफ़र कर रहे हैं, जो जिनका कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसकी वजह से प्रभाव पड़ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप इस तरह से पूरा इसके बारे में लिख सकते हो, कोरोना के बारे में यहाँ पर, उसके बारे में यहाँ पर पूरी डिटेल दे सकते हो शुरुआत में, राइट। इसके बाद देखो, as vaccines are being available now but still the emphasis is on taking extensive precautions such as regularly washing of hands, social distancing and wearing of mask. ठीक है, यानी कि जैसे कि वैक्सीन्स जो है हालांकि अभी भी डेवलप हो चुकी हैं, वैक्सीन्स जो है अवेलेबल हो रही हैं धीरे धीरे, लेकिन अभी भी एक्सटेंसिव प्रिकॉशंस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। अभी भी एक्सटेंसिव प्रिकॉशंस पे ध्यान दिया जा रहा है, जैसे कि रेगुलरली वॉशिंग ऑफ हैंड्स हो गया है, सोशल डिस्टेंसिंग है, वियरिंग ऑफ मास्क है, मास्क पहनना है, ये सभी चीज़ें अभी भी ज़रूरी हैं क्योंकि ये महामारी पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुई है, राइट। तो इस तरह से दोस्तों आप इंट्रोडक्शन इसका लिख सकते हो, इंट्रोडक्शन में इस तरह से आप इसकी शुरुआत कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। आगे दोस्तों मूव करते हैं हम लोग फाइनली बॉडी सेक्शन में। यहाँ पर आप इसी के आगे इलेबोरेट करोगे इसी चीज़ को कि India has successfully controlled the transmission of COVID 19 by its well coordinated efforts. ठीक है, यानी कि आप ये कह सकते हो कि इंडिया ने काफ़ी हद तक जो है कोविड 19 के ट्रांसमिशन को कंट्रोल करने में सफलता पाई है। ठीक है, एक तरह से जो ट्रांसमिशन है उतना तेज़ी से नहीं हुआ जितना अन्य देशों में हुआ। ठीक है, तो एक तरह से यहाँ पर आप कह सकते हो कि इसको कंट्रोल करने में काफ़ी हद तक हमें सफलता मिली है। किसकी वजह से? वेल कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स की वजह से, अच्छे प्रयास, कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स लगाए गए, सही प्रयास किए गए, इसकी वजह से हमें इसमें सक्सेस मिली है, right. India's progress in pharmaceuticals and mass public awareness with the help of digital systems indeed helped in controlling the spread of this disease. ठीक है, यहाँ पर आप कह सकते हो इस तरह से कि इंडिया की जो प्रोग्रेस है वो फार्मास्यूटिकल्स में हो या फिर पब्लिक अवेयरनेस को लेकर के हो, इन सभी चीज़ों की वजह से जो डिजिटल सिस्टम है उन्होंने काफ़ी हेल्प की है इस पेंडेमिक्स को कंट्रोल करने में, राइट। तो यहाँ पर आप इस तरह से बता सकते हो, इस तरह से यहाँ पर आप इसके बारे में लिख सकते हो। आप इसमें प्रोग्रेस में और भी चीज़ें लिख सकते हो। फार्मास्यूटिकल्स में जैसे हम लोगों ने सेल्फ मेड किट्स बनाई है, covid-19 किट्स जो है डेवलप की हैं और दूसरे देशों को भी हमने डिस्ट्रीब्यूट की है, ये भी आप यहाँ पर लिख सकते हो इसके बारे में, ठीक है। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसमें कितना लिखना चाहते हो और कैसे लिखना चाहते हो, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से लिखोगे। बाकी यहाँ पर यहाँ तक आई होप आपको समझ आ रहा होगा कि कैसे आपको लिखना है यहाँ पर, राइट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। There are still many ways by which the COVID 19 can affect our economy, ठीक है। अब आप यहाँ पर बता सकते हो कि ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिसकी वजह से, ऐसे बहुत सारे कारण हैं जिसके कारण जो है covid-19 हमारी इकोनॉमी को प्रभावित कर सकता है, ठीक है। ये पेंडेमिक है हमारी इकोनॉमी को प्रभावित कर सकती है, ठीक है। Of which the disruption of supply chain is the major challenge, ठीक है। इनमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या सबसे ज़्यादा जो सिग्निफिकेंट है वो कौन सा है, डिसरप्शन ऑफ सप्लाई चेन। यानी सप्लाई चेन में अगर कुछ भी तरह का बदलाव आता है तो उससे काफ़ी चीज़ें जो हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा हमारी इकोनॉमी को प्रभाव पड़ेगा, उससे काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, right. Job loss is on the rise along with the slow down in manufacturing and services activities in India. यहाँ पर आप बता सकते हो जॉब लॉस जो है वो तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, लोग, लोगों की जो जॉब्स हैं वो जा रही हैं, साथ ही साथ जो स्लो डाउन है मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में उसका भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है, राइट। क्योंकि अभी भी उतनी तेज़ी से काम नहीं हो रहा है, उतनी फास्ट स्पीड से या फास्ट पेस से सारी एक्टिविटीज़ ओपन नहीं है जितनी कि पहले हुआ करती थी, राइट। तो इसका यहाँ पर आप इम्पैक्ट बता सकते हो। धीरे धीरे जो है चीज़ों को के ऊपर काफ़ी कुछ बदलाव आ रहा है, काफ़ी कुछ चेंज आ रहा है हमारी सोसाइटी में, इसको लेकर के हमारी इकोनॉमी पर भी काफ़ी कुछ प्रभाव पड़ रहा है इसका, राइट। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग बॉडी सेक्शन में ही। Millions of agricultural workers regularly facing high levels of uncertainty, ठीक है। जो एग्रीकल्चरल वर्कर्स हैं उन पर काफ़ी ज़्यादा एक तरह से प्रभाव पड़ा है क्योंकि उन वो एक तरह से अनसर्टेनिटी का सामना कर रहे हैं। साथ ही साथ poverty, malnutrition and poor health and suffer from lack of safety and labour protection, ठीक है। यहाँ पर आप बता सकते हो जो एग्रीकल्चरल वर्कर्स हैं उनको कई तरह की चीज़ें, कई तरह की समस्याएं हैं, चाहे वो अनसर्टेनिटी के फॉर्म में हो, पावर्टी हो, मल न्यूट्रिशन हो, पुअर हेल्थ हो या फिर लैक ऑफ सेफ्टी हो, ठीक है। क्योंकि उनकी सेफ्टी को लेकर के अभी इतना कुछ नहीं है, ठीक है। कोई ऐसे कानून नहीं बने जिनसे उनको प्रॉपर सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा सके, राइट। और साथ ही साथ लेबर प्रोटेक्शन को अगेंस्ट भी कोई यहाँ पर लॉ नहीं बने हैं, राइट। तो जो लॉज है उससे उनको कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा, तो यहाँ पर आप इस तरह से बता सकते हो इसके बारे में, राइट।
इसके अलावा देखो, with low and irregular incomes and lack of social support many of them are forced to continue working often in unsafe conditions. ठीक है, यहाँ पर आप कह सकते हो इस तरह से कि इनकम कम होने की वजह से और इरेगुलर होने की वजह से और कोई भी सोशल सपोर्ट ना होने की वजह से वे क्या है, फोर्स्ड होते हैं अपने वो काम करने के लिए, फोर्स्ड हो रहे हैं उन्हीं कंडीशन में जो कि उनके लिए अनसेफ है। ठीक है, अनसेफ कंडीशन में भी वर्क करने के लिए वो मजबूर हैं, राइट। तो यहाँ पर आप बता सकते हो कंडीशन क्या है, उसके बारे में यहाँ पर क्लियरली मेंशन कर सकते हो, राइट। इसके बाद देखो, further when experiencing income losses they may resort to negative coping strategies such as distress sale of assets, make taking loans और चाइल्ड लेबर। ठीक है, अब जब उनके पास पैसा नहीं होगा, उनके पास इनकम का सोर्सेज नहीं है, तो वे क्या करेंगे, जो निगेटिव स्ट्रेटजीज है वो अपनाएंगे। जैसे उनके पास अगर कोई एसेट्स है तो वो उसको बेचेंगे अपने खाने पीने के इंतजाम के लिए, साथ ही साथ लोन लेंगे या फिर चाइल्ड लेबर कराएंगे कि जिससे उनके पास पैसा है। ठीक है, तो इस तरह की सिचुएशन भी बढ़ेगी, तो ये भी आप यहाँ पर बता सकते हो, उसका इम्पैक्ट क्या होगा ये भी आप बता सकते हो, right. The lockdown has also impacted migrant workers in many ways. अब आप माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में बता सकते हो यहाँ पर कि covid-19 की वजह से माइग्रेंट वर्कर्स को भी काफ़ी कुछ झेलने, काफ़ी कुछ उन्होंने झेला है, काफ़ी कुछ उनके ऊपर भी प्रभाव पड़ा है, राइट। जैसे कि several of whom lost their jobs due to shutting of industries and were outside their native places wanting to get back. ठीक है, यहाँ पर आप बता सकते हो कई सारे वर्कर्स जो हैं उनकी जॉब चली गई इंडस्ट्रीज़ और जो अदर कंपनीज हैं उनके बंद होने के कारण। साथ ही साथ वे अपने वाप, घर वापस जाना चाहते, जो भी नेटिव प्लेस है उनका वहाँ पर वापस भी जाना चाहते थे। ठीक है, since then the government has announce relief measures for them. ठीक है, अभी इस चीज़ को देखते हुए गवर्नमेंट ने भी काफ़ी सपोर्ट किया, गवर्नमेंट का काफ़ी सपोर्ट रहा, ये भी आप यहाँ पर बता सकते हो कि गवर्नमेंट ने कई रिलीफ मेजर्स जो हैं वो दिए ताकि वे अपने घर वापस लौट सकें। And made arrangements like running special trains and buses to help them to return to their native places. ठीक है, यानी कि एक तरह से जो स्पेशल ट्रेनें चलाई गई और बसेस चलाई गई ताकि वे अपने नेटिव प्लेसेस पे पहुंच सकें, राइट। तो इस तरह से यहाँ पर आप गवर्नमेंट के की भी यहाँ पर तारीफ़ कर सकते हो जो इस समय पर उन्होंने गवर्नमेंट ने बेसिकली क्या क्या इसके लिए किया। ठीक है, तो सारी चीज़ों को आपको यहाँ पर बैलेंस होकर सारी चीज़ें लिखनी है। जहाँ पर आपको तारीफ़ करनी है वहाँ पर आप गवर्नमेंट की तारीफ़ भी करोगे, जहाँ पर कोई ड्रॉबैक है तो उस वहाँ पर आप ड्रॉबैक्स भी लिख सकते हो, राइट। तो सभी चीज़ों को आपको कंसिडर करना होगा यहाँ पर। इसके बाद आगे दोस्तों बढ़ते हैं। At the same time, many countries undertake new reforms to strengthen the digital economy and e-commerce, not only to manage the covid-19 pandemic, but also to facilitate trade and commerce. ठीक है, यहाँ पर आप ये भी बता सकते हो कि इसी समय पर बहुत सारी कंट्रीज़ ने क्या क्या कुछ नए रिफॉर्म्स लेकर आए ताकि वो अपनी डिजिटल इकोनॉमी को स्ट्रेंथन कर पाए और साथ ही साथ ई कॉमर्स को भी, राइट।
ताकि वो covid-19 पेंडेमिक में को मैनेज तो कर ही पाएँ, साथ ही साथ अपने जो ट्रेड और कॉमर्स है उसको भी फैसिलिटेट कर पाएँ, उसको भी बेटर तरीके से, स्मूथ तरीके से रन कर पाएँ, राइट। तो यहाँ पर आप ये भी बता सकते हो, राइट दोस्तों। इसके बाद आगे हम लोग मूव करते हैं फाइनली कंक्लूजन की ओर। यहाँ पर आपको लिखना है covid-19 crisis also opens the door of opportunities in India as we witness better healthcare both in management and facilities। ठीक है, यहाँ पर आप बता सकते हो covid-19 क्राइसिस की वजह से बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ के अपॉर्चुनिटीज़ भी सामने आई हैं, बहुत सारे नए बेसिकली दरवाजे खुले हैं अपॉर्चुनिटीज़ के, ठीक है, जैसे कि हेल्थ केयर सेक्टर में हो, जैसे कि मैनेजमेंट या फिर फैसिलिटीज़ को लेकर के हो, ठीक है। तो कई सारी चीज़ों में आप यहाँ पर जैसे self, self made covid nineteen kit के बारे में बता सकते हो यहाँ पर कि जो अपॉर्चुनिटीज़ सामने आई है, आत्मनिर्भर भारत को लेकर के सरकार ने जो प्रयास किया है वो यहाँ पर बता सकते हो। गवर्नमेंट की जो स्कीम्स आई हैं उनके बारे में भी आप यहाँ पर बता सकते हो अपने हिसाब से, राइट। इसके अलावा देखो new social norms have been introduced like social distancing, wearing mask, maintaining hygiene for protecting us against covid nineteen. ये भी आप यहाँ पर बता सकते हो, न्यू सोशल नॉर्म्स से उनको इंट्रोड्यूस किया गया ताकि हम अपने आप को covid-19 से बचा सकें, जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग, वेयरिंग मास्क और मेंटेनिंग हाइजीन, राइट। तो ये भी आप यहाँ पर इस तरह से लिख सकते हो। इसके बाद फाइनली हम लोग लास्ट पैरा मूव करते हैं। People who are ill with covid nineteen needs doses of new vaccine, ठीक है, यानी कि जो लोग बीमार हैं covid-19 के कारण तो उनको वैक्सीन की डोजेस की रिक्वायरमेंट होगी, which save their lives and speed up recovery, ठीक है, यानी जिससे क्या है कि उनकी जी, उनका जीवन भी बच पाएगा और वो आसानी से जल्दी से रिकवर भी हो जाएंगे, राइट। इसके साथ ही साथ देखो health care professional should be appreciated as instead of lot of difficulties they do their best to maintain the quality of health care services, ठीक है। अब यहाँ पर इस तरह से आप लिख सकते हो कंक्लूड करते हुए कि जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं उनको, उनका, उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, उनका बेसिकली उनको और ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाना चाहिए, ताकि क्योंकि उन्होंने इस डिफ़िकल्ट सिचुएशन में भी अपना बेस्ट दिया और जो क्वालिटी है हेल्थ केयर सर्विसेज की उसको मेंटेन करने की कोशिश की, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप जो है इसको लिख सकते हो, कंक्लूड कर सकते हो बेस्ट पॉसिबल वे में, और आई होप आपको समझ आ रहा होगा कैसे आप इसको लिखोगे, राइट। तो इस तरह से अगर कोई टॉपिक आता है, covid-19 से रिलेटेड टॉपिक आता है, तो आप इस ऐसे के कंटेंट को अपने हिसाब से लिख सकते हो। और इसी वजह से मैंने थोड़ा सा ऐसा टॉपिक इसको मतलब दिया है कि इसमें सारे एस्पेक्ट को कवर कर सके, ठीक है। तो जो भी चीज़ें हैं covid-19 से रिलेटेड अगर टॉपिक पूछा जाता है तो उसमें आप इसके माध्यम से अगर आप लिखोगे, इस टॉपिक के हिसाब से लिखोगे तो काफ़ी कुछ आपको यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा, राइट। तो इसी तरह से आप इसको तैयार करते रहिए।
और बाकी के टॉपिक्स भी तैयार कर लीजिएगा। और आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको सारी क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल सके, राइट। और इसके साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम पे मैं इसकी पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा, तो वहाँ से जाके आप इसकी पीडीएफ भी, आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ भी मिल जाएंगी और क्लासेस की नोटिफिकेशन भी मिल जाएगी ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.